Bake करके केक तो सभी बनाते हैं, आज बनाएंगे केक कुछ डिफरेंट तरीके से। हाय, मैं मंजू, स्वागत करती हूँ आप सभी का let's cook with Manju में। उम्मीद करती हूँ कि आप सभी स्वस्थ और प्रसन्न होंगे। तो आज बनाएंगे एक बहुत ही सॉफ्ट, मॉइस्ट और खाने में हल्का फुल्का केक, जो बनाने में भी बहुत ही आसान है। तो चलिए शुरू करते हैं इस केक को बनाना। यहाँ मैं ले रही हूँ आधा कटोरी दही। इस दही को हम छलनी में से छान लेंगे। आप फ्रेश दही का इस्तेमाल करें और दही खट्टा नहीं होना चाहिए। छलनी में छानने से दही के सारे लम्स ख़त्म हो जाते हैं और हमको क्रीमी टेक्सचर का ऐसा दही मिलेगा। अब इसमें ऐड कर दें दूध। इस पूरे केक को बनाने के लिए हमें एक ग्लास दूध लगेगा। तो अभी मैं इसमें तीन चौथाई ग्लास दूध ऐड करूँगी, बाकी बचा हुआ दूध हम बाद में ऐड करेंगे। अब इसमें ऐड कर दें तीन चौथाई कटोरी पिसी हुई चीनी। मेजरमेंट के लिए आप कोई एक कप या कटोरी सेट कर लें और उसी से सभी INGREDIENTS का मेजरमेंट करें ताकि आपका केक एकदम परफेक्ट बने। मिक्स कर लें इन सबको अच्छे से और अब इसमें ऐड कर देंगे एक चौथाई कटोरी तेल। तेल की जगह आप घी या बटर का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। मिक्स कर लें सबको अच्छे से और अब यहाँ पर ऐड करेंगे डेढ़ कटोरी सूजी। मैं यहाँ पर बारीक वाली सूजी का इस्तेमाल कर रही हूँ। आपके पास अगर बारीक वाली सूजी नहीं है तो आप अपनी रेगुलर सूजी को 30 से 40 सेकंड के लिए मिक्सी में ग्राइंड कर लें और फिर उसको ऐड करें। मोटी वाली सूजी ऐड करेंगे तो केक की बाइंडिंग अच्छी नहीं होगी और आपका केक काटने के बाद बिखर सकता है। तो इसका लम्स फ्री एक बैटर तैयार कर लेते हैं और इसको हम 30 मिनट के लिए साइड पे रख देंगे ढक के, जिससे सूजी हमारी फूल जाएगी और नरम भी हो जाएगी। तो केक बनाने के साथ साथ आज मैं आपको बटर पेपर बनाना भी बताऊंगी। घर पर ही बटर पेपर बनाएंगे एक नॉर्मल वाइट शीट से। ये ए फोर साइज़ की एक प्रिंटिंग शीट है और इससे आज बटर पेपर बनाएंगे। तो जिस मोल्ड या बर्तन में आपको केक बनाना है उस मोल्ड या बर्तन की बेस के साइज़ का आप पेपर कट कर लें। पूरा पेपर हम वेस्ट नहीं करेंगे, जितनी हमको ज़रूरत है उतना ही कट करेंगे। अब इस बर्तन को मैंने तेल लगाकर ग्रीस कर लिया और जो पीस हमने काटा था उसके बेस का उसको अब इसमें सेट कर दें और उसको भी थोड़ा सा तेल लगाकर ग्रीस कर दें। तो इस तरह से आप घर पर ही एक प्लेन शीट से बटर पेपर तैयार कर सकते हैं। बटर में ऐड करने के लिए मैं ले रही हूँ दो चम्मच टूटी फ्रूटी और आधी चम्मच मैदा। टूटी फ्रूटी को मैदा से अच्छे से कोट कर दें ताकि ये आपस में ना चिपकें। आप ड्राई फ्रूट्स का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। 30 मिनट के बाद ये देखिए बैटर काफ़ी गाढ़ा हो चुका है और अब इसमें वो बचा हुआ दूध भी डाल देंगे, जो एक चौथाई ग्लास दूध बच गया था उसको भी अब ऐड कर दें और इन सबको अच्छे से मिक्स कर लें।
इस तरह की कंसिस्टेंसी हमको चाहिए इस केक के लिए। अब यहाँ ऐड कर देंगे चार से पाँच बूंदें वनीला एक्सट्रैक्ट की। वनीला एक्सट्रैक्ट का फ्लेवर इस केक के अंदर बहुत ही अच्छा लगता है, तो अगर आपके पास वनीला एक्सट्रैक्ट है तो आप ज़रूर डालें। और साथ में ऐड कर दें ये टूटी फ्रूटी। आप मैदा इसमें ना डालें, मैदा को डस्ट कर लें और सिर्फ टूटी फ्रूटी उसमें से केक में ऐड करें। इस suji cake में टूटी फ्रूटी का फ्लेवर और टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है। जब हम केक खाते हैं तो बीच-बीच में इसके पीसेस आते हैं जो बहुत टेस्टी लगते हैं। आप चाहें तो यहाँ पर कटे हुए ड्राई फ्रूट्स भी ऐड कर सकते हैं। और अब यहाँ ऐड कर देंगे आधी छोटी चम्मच BAKING POWDER और एक चौथाई चम्मच BAKING SODA. BAKING SODA हमेशा हाफ क्वांटिटी में लिया जाता है BAKING POWDER की। इन सबको अब अच्छे से मिक्स कर लें और ये आपका बैटर रेडी है स्टीम होने के लिए। आज हम इस केक को बेक नहीं करेंगे, स्टीम करेंगे पानी की भाप में। अब इस बैटर को ट्रांसफ़र कर लेंगे इस मोल्ड में जो हमने पहले से ही ग्रीस करके और बटर पेपर लगा के तैयार रखा था। अब इस केक को हम स्टीम करेंगे तो एक पतीले में मैंने यहाँ दो ग्लास पानी उबालने के लिए रख दिया और इसमें एक स्टैंड भी रख दिया। इस पानी में एक उबाल आने देंगे। इसे इस तरह से ढक के रख दें और पानी को उबलने दें। तब तक आप इस केक के बैटर पे थोड़े से ड्राई फ्रूट से इसको इस तरह से सजा सकते हैं। यहाँ पर मैंने खरबूजे के बीज लिए हैं, थोड़े से पम्पकिन सीड्स हैं और कटे हुए बादाम और थोड़े से पिस्ता, और ऊपर से भी थोड़ी सी टूटी फ्रूटी इसमें डाल दें। केक का ये बैटर रेडी है अब स्टीम होने के लिए। स्टीम करके जो हम केक बनाएंगे वो बहुत ही सॉफ्ट और मॉइस्ट बनेगा और बहुत हल्का फुल्का होगा खाने में। तो इसको स्टीम कर लेते हैं। पानी गर्म हो चुका है और अब इस स्टैंड पे हम इस बैटर को रख देंगे। इसे हमें तीस से पैंतीस मिनट के लिए स्टीम होने देना है और एक बार बीच में भी इसको हम चेक कर लेंगे। आप बैटर को भी ढक दें और ऊपर से इस पतीले को भी ढक दें। मैंने पच्चीस मिनट के बाद इसको एक बार चेक किया था तो थोड़ा सा कच्चा था। अभी मैं पैंतीस मिनट के बाद इसको चेक कर रही हूँ।
देखिए केक अच्छे से फूल गया है और इसको टूथपिक डाल करके आप चेक कर लें। सेंटर में टूथपिक डालें क्योंकि केक सेंटर में ही कच्चा रहता है। अगर सेंटर में केक पक गया तो आपका पूरा केक पक गया। इसको ठंडा कर लिया था मैंने और डीमोल्ड कर लिया। ये देखिए, ये बटर पेपर कितने अच्छे से बाहर निकला है और ये केक इतना कलरफुल बन के केक तैयार हुआ है। जब हम केक को स्टीम करते हैं तो केक का कलर चेंज नहीं होता। बेकिंग में केक का कलर चेंज हो जाता है, बट स्टीमिंग में कलर चेंज नहीं होगा। बट केक बहुत ही मॉइस्ट बनेगा और बहुत ही सॉफ्ट। कट करके देख लेते हैं इसको। बहुत आसानी से कट हुआ है ये और एकदम सॉफ्ट और फ्लफ़ी केक बना है। आज की ये वीडियो आपको पसंद आई होगी तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब, साथ ही दबा दे बेल का बटन जिससे मेरी आने वाली सभी वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। आज के लिए बस इतना ही, फिर आऊँगी एक नई और इंटरेस्टिंग रेसिपी के साथ। Thank you for watching, have a good day.